नमस्कार सतिंदी.com में आपका स्वागत है एक नजर अब तक की सुर्ख्यों पर नवाब मलिक की बेटी के दोरा फटनेबिस को लीगल नोटिस भेजे जाने के बाद महराश्च के पूर मुख्यमंत्री देवेद्र फटनेबिस की पत्नी अमरिता फटनेबिस ने भी नवाब मलिक को कानूनी नोटिस भेजा है अमरिता फटनेबिस ने इस नोटिस में नवाब मलिक पर परिबार को बदनाम करने और छबी खराब करने का आरोप लगाया है बताते हैं कि इस से पहले नवाब मलिक के दामाद समीर खान की और से फटनेबिस को बिना किसी प्रमाण के उनके खिलाफ ने राधार आरोप लगाने के लिए पांच करोड रुपए का मान हानी नोटिस भेजा गया और उनसे लिखित माफी की भी मांग की गई अभिनेत्री कंगना रनोट के भारत की आजादी को लेकर दिये गए विवादित बयान के बाद अब बीजेपी नेता और सांसद वरुन गांधी ने उन पर हमला बोला और उन गांधी ने कंगना के वीडियो को ट्विट करते हुए लिखा है कि कभी महत्मा गांधी जी के त्याग और तपस्या का पान कभी उनके हत्यारे का सम्मान और अब शहीद मंगल पांडे से लेकर रानी लक्षमी भाई भगस सिंग चंदर शिकर आजाद नेताजी कंगना रनौत के बेहुदे बयान के बाद आमाधी पार्टी ने मुंबई पुलिस को एक आवेदन देकर मांग की है कि फिल्म अभिनेत्री के खिलाफ केस दर्ज किया जाए आमाधी पार्टी के राष्ट्य कारकारणी सजस्ते प्रीती शर्मा मेनन ने कंगना की ठिपणी को देश द्रोह और भड़का उकरार दिया मेनन ने एक टूइट में कहा कि आप रनौत द्वारा किये गया पांजनक बयान की कड़ी निंदा करता है जिसमें कहा गया है कि 1947 की भारत की आजादी भीग थी और असली आजादी नहीं थी एक अन्य टूइट में मेनन ने कहा कि उन्होंने मुंबई पुलिस को एक आविदन दिया है जिसमें रनौत के खिलाफ भारती दंड सहंता की धारा 504, 505 और 124 ए के तहत उनके देश द्रोही और भड़काउ बयानों के खिलाफ कारवाई करने की मांग की गई है कॉंग्रेस के वरिष नेता सल्मान खुर्षीत की नई किताब को लेकर विवाद हो गया है इस किताब में उन्होंने हिंदुत्त की तुलना आतंगवादी तंजीमों आईसिस और बोको हरम से की खुर्षीत की किताब का नाम संडाइज ओवर अयोद्या नेशन हूट इन आर टाइम्स है और इसे बुद्बार शाम को रिलीज किया गया है ये बात उन्होंने किताब के दस सैफरन इसका इनाम के चैप्टर में कही खुर्षीत के बोको हरम और आईसिस से हिंदुत्य की तुलना करने पर बीजेपी ने उन्हें निशाने पर ले लिया बीजेपी की आईटी सेल के हैड अमित मालविय ने कहा कि खुर्षीत से और क्या उम्मीद की जा सकती है क्योंकि वो ऐसी पार्टी से तालुक रखते हैं जिसने मुस्लिम वोट हासिल करने के लिए भगवा आतंगवाद का शब्द गड़ा बीजेपी नेता कपल मिश्णा ने भी सल्मान खुर्षीत पर हमला बोला खुर्षीत के खिलाफ शिकाय दर्च कराई गई है दिल्ली के वकील विवेक गर्ग ने दिल्ली पुलिस से अपील की है कि वो कॉंग्रेस नेता के खिलाफ हिंदुत को बदनाम करने और इसकी तुलना आतंगवाद से करने पर F.I.R. दर्च करें पूर्विदेश मंतरी सलमान खुर्षीत ने अपनी किताब पर हो रही विवाद को लेकर कहा कि जो लोग हिंदु धर्म या इसलाम को नहीं जानते हैं वो लोग ही उनकी किताब पर इस तरह की टिपणिया कर सकते हैं निज 18 से बातचीत में उन्होंने कहा कि उन्होंने हिंदू और सनातन धर्म की तारीफ की है लेकिन बीजेपी और संग ने जिस तरह से धर्म को टुष दे दिया है उससे सुईकार नहीं किया सकता है उन्होंने कहा कि किसी को उत्रपदेश, तिरपुरा और असम में जो कुछ हो रहा है उसे देखकर शांत रहना चाहिए इस तरह का नया भारत बनाया जा रहा है डॉक्टर कफिल खान ने कहा है कि उत्रपदेश सरकार ने उन्होंने गोरखपुर के बियाडी मेडिकल कॉलेज में आक्सिजिन की कमी से बच्चों की मौत के मामले में नौकरी से बरखास कर दिया है हला कि आदिकारिक तोर पर उनकी बरखास्तकी की अभी कोई पुष्टी नहीं हुई है बतादें योगी सरकार ने पिछले साल दिया गया फिर से विवाग्य जांच का आदेश वापस ले लिया था वहीं पिछले साल दोबारा विवागी जात के आदेश देने से पहले 2019 में उत्रवदे सरकार की ही रिपोर्ट ने काफील खान को उन मुख्य आरोपों से मुक्त कर दिया था जिसमें 63 बच्चों की मौत के बाद सरकार ने उन्हें पहले निलंबित किया था और बाद में मंत्री अशुक गहलोत ने आज कॉंग्रेस अद्ध्यक सोनिया गांदी से मुलाकात की है जिसके बाद कहा जारा है कि वो अपने प्रतिदोंदी सचिन पाइलट के साथ लंबे समय से चल रहे विवाद को समाप्त करने के लिए मंत्री मंदल का विस्तार करेंगे इससे पहले कल प्रियंक का गांदी वाडरा साइध कॉंग्रेस नेताओं ने कथित तोर पर उनसे सचिन पाइलट के समर्थों को अपने मंत्राले में शामिल करने का अग्रे किया था पार्टी नेताओं ने कहा कि गहलोत की सुनिया गांदी की साथ बैठक राजिस्तान मंत् ममता पार्टी छोड़ने के अपने फैसले की घोश ना कर दी, 22 साल 2 मार्च को विधानसवा चुनाओं से ठीक पहले पार्टी में शामिल हुई थी, उन्होंने अपना इस्तीफा देने के पीछे कारण BJP की बंगाल को आगे बढ़ाने के लिए पहल और इमानदारी की कमी का जीव मोडा आ गया है, मृतक अलताफ के पिता चान्विया ने करते तोर पर कहा कि उनके बेटे ने डिप्रेशन में आकर खुलकुशी कर ली है, चान्विया ने करते तोर पर एक चिठ्थी लिखकर पुलिस कासगंज थाने को दी है, उन्होंने इसमें लिखा है कि दिनांक 9.11.21 को मेरे पुत्र अलताफ ने डिप्रेशन में आकर फांसी लगा कर आत्मा त्या कर ली, उसको पुलिस वाले CST उपचार हेतो आशुक नगर ले गए, जहां उसकी मृत्य हो गई, उन्होंने इसके आगी लिखा है कि मुझे पुलिस वालों से कोई शिकायत नहीं है, न करीब 2 फिट उचाई पर ही टैप है, मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक अलताफ की मा फातिमा और उसके चाचा हुसेन नहीं आशंका जताई है कि चान्द मिया ने पुलिस के दवाओ में आकर अपना बयान बदला है और वे वही कह रहे हैं जो पुलिस ने पहले कहा था, फातिमा ने आज तक से कहा, मुझे नहीं पता अब उन्होंने ऐसा क्यों कहा है, हमें इंसाफ नहीं मिला है, उन्हें डराया गया होगा, धंकाया गया होगा, बताने पहले अलताफ के पिता ने कहा था क्योंकि बेटे की पुलिस ने हिरासत में हत्या कर दी है, वहीं मीडिय रिपोर्ट्स में भी आया है कि अलताफ की मां बता रही है कि अलताफ के सिर में चोट और पैरों में सूजन थी उसको पीटा गया था चेंड़ई में बारिश आफत बनकर आई है राज में बीते कई दिनों से लगातार बारिश हो रही है और इसने अब तक 14 लोगों की जान ले लिए है हालात ये है कि शहर के निचले इलाकों में इस्तित दुकानों घरों में पानी भर गया है बारिश के साथी तेज हवाएं भी चल रही है बता जा रहा है कि औससस से 50 फीसद जादा बारिश हुई है मौसम विभाग ने रेड अलर्ट जारी किया है और कहा है कि उत्तरी चन्नई, तुरुबल्लूर, चेंगल पेट, काची पुरम, रानी पेट, विलुपुरम और कुड़ा लोर जिलों में भारी से भारी बारिश हो सकती है अब तक की खबरों बितना ही, बाकी खबरों के लिए बने रहे है सत्तिहिंदी.com के साथ सत्तिहिंदी का एप डाउलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर